सोले में प्रस्ण, A वराबर मेर्टिक्स ये दिया हुआ है, हमें ये सब्त्यापत करना है और इसी की साहता से A इन्वर्स का मान ग्याद करना है और अंत में हम देखेंगे कि हमने A इन्वर्स का मान ग्याद करने के लिए A में तड़ ही Q चुनी शुरू करते हैं, A q निकालना है तो पहले A square निकालेंगे, A गुणा A, A square हमें निकाल लिया हुआ जिया A cube निकालना है, A square में एक हम गुणा किया, और calculate किया हमें ये A q अप्रियो का मिल गया लेकिन यह दिया हुआ है और आई हमें इसी पोट का नौलाना आए है आप मान लिया है हम लेप्ट हेंड साइड में कमान रखेंगे ये, ये हमारी लेप्ट हेंड साइड है, इसमें हमने एक क्यूब कमान रखा, 6A2 है तो A2 ये और 6A, plus 9A, minus 4 ये मान रखने के बाद कैकुलेट किया, तो ये देखिए, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 आ रहे हैं, यानि 0 matrix आ रहा है, इसलिए ये सत से 2 बेरा है, आप हम इसकी मदद से A inverse निकालेंगे, तो ये पूरा समय कर हमें लेना है, A inverse निकालने के लिए हम A inverse का इसमें बढ़ा करेंगे, जोनों पच्चों में, अब हम A inverse का जोनों बढ़ा कर रहे हैं, देखिए, इसमें बढ़ा होगा, तो दो पावर रहे जाएगे, माइनस 6 ये constant बाहर रहेगा, और एक बार A inverse का, जब A square में बढ़ा होगा, तो A आजाएगा, A power कम होती जाएगे, लेकि जब A में बढ़ा होगा, तो A inverse into A, ये होता है, आई, ये सूत्र मान सकते हैं, तो यहाँ पर 9 और A inverse into A plus 4 times minus, और A inverse और I बराबर, ये तो 0 हो जाएगा, क्योंकि A inverse में 0 का बढ़ा किसी भी मैट्रिक्स में करें, इरो मैट्रिक्स भी आएगा, तो हम एक लाइन और लिख देखे हैं, इस पाहर मैनस 6 ते, प्लस देखे, 9 I आजाएगा, मैनस, I का किसी भी मैट्रिक्स में बढ़ा करते हैं, तो वही मैट्रिक्स आता है, आई को हम एक की तरह यूज़ कर सकते हैं, जैसे नमबर सिस्टम में एक होता है, किसी में बढ़ा करें, वही आता है, तो एक की तरह और जीरो मैट्रिक्स को जीरो की तरह यूज़ कर सकते हैं, खलाल इस तरीके से लिख ले रहे हैं, और इनके मान A2, A, I, और जीरो मैट्रिक्स के मान रख देते हैं, और देखते हैं क्या आता है,